दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Amit Anku पर। तो दोस्तों, आज मैं डिस्कस करूंगा आप पिछले कल जो एच पी टेट हुआ था एल टी का, उसका GK SECTION. तो पहला क्वेश्चन है, जब भारत आज़ाद हुआ तब इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो who was the prime minister of England at the time of India's independence. तो इसका जो आंसर आएगा ऑप्शन ए आएगा, क्लाइमेंट एटली, और ये संबंधित थे लेबर पार्टी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस क्रिकेटर ने straight from the heart an autobiography नामक पुस्तक लिखी है? तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए आएगा कपिल देव। तो किसने लिखी है ये straight from the heart an autobiography, ये लिखी है कपिल देव ने। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन है निम्न में से निम्न में से कौन सी लक्षद्वीप की एक राजधानी है? तो which which of the following is the capital of Lakshadweep. तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी आएगा कवरती। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 124 हिमाचल GK का है, पहाड़ बेगाने नहीं होंगे पुस्तक के लेखक कौन है? तो who is the author of the book पहाड़ बेगाने नहीं होंगे। इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी शांता कुमार। तो आपको इस, इनकी जो है जो पुस्तकें हैं बाकी वो भी याद रखनी है, पहाड़ बेगाने नहीं होंगे, धरती पर, तो इनकी जो अदर पुस्तकें हैं जैसे धरती है बलिदान की और पहाड़ बेगाने नहीं होंगे और हिमालय पर लाल छाया, तो ये किसकी पुस्तकें ये शांता कुमार की। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है 125 है हमारे पास, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो in which state Kanha national park is situated. तो ये है ऑप्शन डी मध्य प्रदेश में। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 126, भारत का सबसे पहला समाचार पत्र कौन सा था? तो which was the first newspaper of India. तो इसका जो आंसर है ऑप्शन ए बंगाल गजट। और ये कब, इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1780 में। और किसने की थी इसकी शुरुआत? क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, तो जेम्स अगस्ट हिक्की। तो ये एक इंग्लिश समाचार पत्र था, इंग्लिश न्यूज़पेपर। और अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में सबसे पहला जो हिंदी समाचार पत्र था वो कौन सा था, तो वो था उदंत मार्तंड। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन 127, तो बिहू त्यौहार जो है किस राज्य में मनाया जाता है? तो in which state Bihu festival is celebrated. तो इसका जो आंसर है ऑप्शन बी असम, असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राजनीति में देशबंधु के नाम से किसे जाना जाता है? तो who was known as Deshbandhu in Indian politics. तो किसको कहा जाता है देशबंधु? ये कहा जाता है चितरंजन दास को, ऑप्शन सी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो who is known as the frontier Gandhi. तो इसको जाना जाता है अब्दुल गफ्फार खान को। और हिमाचल प्रदेश का फ्रंटियर गांधी किसे कहा जाता है? भज्जू राम को। और पहाड़ी गांधी किसको कहा जाता है? पहाड़ी गांधी बाबा कांशीराम को। उसके बाद है विश्व में किस देश का जो संविधान है वो सबसे लंबा है? तो which country has the longest constitution in the world. तो सबसे लंबा किसका है? ऑप्शन बी इंडिया का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रनाहन झील हिमाचल प्रदेश की ये किस जिले में स्थित है ये? तो चंद्रनाहन झील है ऑप्शन बी शिमला डिस्ट्रिक्ट में। और अगर चंद्रताल पूछा होता तो चंद्रताल है लाहौल स्पीति में। उसके बाद है 132, साच पास हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो in which district of Himachal Pradesh Sach Pass is located. तो साच पास कहाँ पे ये? ये है ऑप्शन डी डिस्ट्रिक्ट चंबा में। तो ये चंबा और पांगी को जोड़ता है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो world population day is celebrated every year on population day 11 जुलाई को। और आज जो है 11 जुलाई ही है, तो आज है विश्व जनसंख्या दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है 134 है हमारे पास, संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र के महासचिव का कार्यकाल क्या है? तो what is the tenure of UN secretary general. तो इसका जो आंसर है ऑप्शन डी है 5 वर्ष। तो संयुक्त राष्ट्र के इस टाइम महासचिव कौन है? Antonio Guterres. Next question 135 है हमारे पास, प्रसिद्ध तो प्रसिद्ध रोरिक आर्ट गैलरी कहाँ पे है ये? फेमस रोरिक आर्ट गैलरी ये है कुल्लू के नग्गर में, ऑप्शन ए। और इसकी जो स्थापना की थी वो की थी निकोलस रोरिक ने। और निकोलस रोरिक ये कहाँ के थे? ये थे रूस के। इसके अलावा जो इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भूरी सिंह संग्रहालय कहाँ पे है? तो भूरी सिंह संग्रहालय है डिस्ट्रिक्ट चंबा में और इसकी स्थापना की थी भूरी सिंह ने 1908 में। इसके अलावा अंद्रेटा आर्ट गैलरी, तो अंद्रेटा आर्ट गैलरी कहाँ पे है? डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में, तो कांगड़ा के अंद्रेटा में। और इसे शोभा सिंह आर्ट गैलरी के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन है 136 है, हिमाचल प्रदेश विधानसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो विधानसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष पूछा है तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी विद्या स्टोक्स। तो और हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो जयवंत राम। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड कर्जन लॉर्ड कर्जन द्वारा प्रसिद्ध शिमला कालका रेल मार्ग का शुभारंभ कब किया गया? तो when was the famous Shimla कालका railway inaugurated by Lord Curzon. तो ये किए गए थे 1903 में। ऑप्शन इसका जो है सी सही है। और जो कालका शिमला रेलवे लाइन है इसको शिवालिक एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो अयोध्या अयोध्या कहाँ पे है ये? ऑप्शन ए सरयू नदी के किनारे। उसके बाद क्वेश्चन है 139 है हमारे पास, सौर मंडल का सबसे सौर मंडल का कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे निकट है? तो सूर्य के सबसे निकट कौन सा है? Which planet is the nearest to the sun. तो ऑप्शन सी बुध, और सबसे छोटा प्लेनेट है। और सबसे बड़ा प्लेनेट है बृहस्पति। और सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र, वीनस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैड्रिड किस देश की राजधानी है? तो name the country having capital Madrid. तो किसकी आ, किसकी है ये राजधानी? स्पेन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल 2020 का जो खिताब था वो किस टीम ने जीता था? तो आईपीएल 2020 की ट्रॉफी जीती थी मुंबई इंडियंस ने।
उसके बाद है कथकली किस राज्य का जो है नृत्य है? तो Kathakali to which state Kathakali dance belong, तो ये है ऑप्शन सी केरल का। उसके बाद है भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 जो है किससे संबंधित है? तो article 21 A of the Indian constitution related with, तो किससे रिलेटेड है ये? अनिवार्य शिक्षा से, option B. Next question 144 है, हिमाचल प्रदेश में ग्राम पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? तो इसमें मिनिमम एज पूछा है कि अगर किसी को ग्राम सभा का, ग्राम पंचायत का मेंबर बनना है हिमाचल हिमाचल प्रदेश में, तो इसका आंसर है ऑप्शन ए 21 वर्ष। और अगर पूछा होता है कि जैसे वोट देने का किसको अधिकार है, कितने वर्ष से लेके, तो 18 वर्ष से ऊपर वाले जो है वोट दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 145 हमारे पास, राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था? तो ये अपनाया गया था 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कोणार्क का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो प्रसिद्ध कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ पे ये? ओडिशा में। और उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 147, बाबा कांशीराम को पहाड़ी गांधी की उपाधि किसने दी थी? तो पहाड़ी गांधी की उपाधि दी थी जवाहरलाल नेहरू ने, और ये उन्नीस सौ सैंतीस में दी थी। और उसके बाद जो है कि बाबा कांशीराम को पहाड़ी बुलबुल के नाम से किसने संबोधित किया था? तो सरोजनी नायडू ने। और पहाड़ी गांधी बाबा कांशीराम का जो जन्म स्थान है वो है डाडासीबा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली चलो नारा किसने दिया? तो who gave the slogan Delhi चलो, तो ये दिया था सुभाष चंद्र बोस ने, ऑप्शन सी। उसके बाद है हमारे पास एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट विश्व कप 2023 किस देश में खेला जाएगा? तो ये खेला जाएगा ऑप्शन डी भारत में। उसके बाद है लास्ट क्वेश्चन, मजलिस किस देश की संसद का एक नाम है? तो Majlis is the legislature of which country, तो इसका जो आंसर है ऑप्शन सी ईरान। तो फ्रेंड्स ये था GK section LT TET का।